बढ़ते आगे रुकरते अगली खबर की तरफ एले सी पर तनातिनी के बीच आज चीन से छटे दौर की बाचीत हो रही है ये बैठक मोलडों में हो रही है बैठक में पहली बार विदेश मंत्राले में जॉइन सेकेटरी नवीन श्रिवास्तव भी शामिल हो रहे हैं और ये पहली बार है जब सेन्नी अफसरों के अलावा डिप्लोमाट हिस्सा ले रहे हैं खबर है कि भारत चीन से उत्तर्च दक्षियन तक चीनी सेना की तैनाति वापस करने पर बात करेगा तो आज ये एहम बैठक जो हो रही है हना कि इसमें एक बड़ी बात ये है कि विदेश मं मंत्राले की तरफ से भी एक रिप्रेजेंटेशन है नवीन श्रिवास्तव इस बैठक में शामिल हो रहे हैं छटे दौर की बातचीत है तनाव जो एलेसी पर बना हुआ है उसको लेकर अब यहां से कोई काम्याबी दोनों देशों के रिष्टों को बैठर करने में मिलती है देखना यह होगा लदाक से इस वक्त गौरव सावंत हमारे साथ जुड़ गए है गौरव अब लगातार स्थिती पर नजर बनाये हुए है लेकिन आज की मिटिंग में एक एहम पहलू यह है कि विदेश मंत्राले से भी एक अधिकारी नवीन श्रिवास्तव शामिल हो रहे मिनाक्षी भारत बहुत कड़ाई से आज चीन से ये कहने वाला है कि जिस तरह से भारत के विदेश मंत्री और चीन के विदेश मंत्री दोनों के बीच मौस्को में पांच आस्पेक्स पर बात हुई थी कि ये पांच मुद्दों पर सहमती बनी है उस पर कार्यानवायन चीन की सेना को करने की आवशकता है अब तक हो ये रहा था मिनाक्षी कि चीन की सेना कुछ और कह रही थी चीन का विदेश मंत्राले कुछ और कह रहा था और वास्तविक नियंत्रार रेखा पर जबर्दस तनाव और बढ़ता जा रहा था आज भारत दो टूक ये कहने वाला है क की डेपसाइंग से लेकर डेपसाइंग और डीबियो जो उत्तर लदाक में कारा कोरम पहाड़ी के नीचे का इलाखा है जहां केवल आज तक इकलवता चैनल है जहां वहाँ से रिपोर्ट करके आया है डेपसाइंग से लेकर पैंगॉंग सो तक चीन को वास्तिविक नियंतर रेखा के उस पार जाने की आवशक्ता है क्योंकि यही निर्णय हुआ है दोनों विदेश मंत्रियों के बीच कि युद्ध कोई देश नहीं चाहता शांती चाहते हैं तनाव कम होना चाहिए मिनाक्षी भारत एक रोड मैप चाहता है डी एसकलेशन के लिए यानि जो सिपाही हमारे तैनात है वास्तेविक नियंत्रा ने रेखा पर पहले उनका डिसंगेजमेंट हो फिर डी एसकलेशन हो और फिर एक रोड मैप आए जो डी इंडक्शन का हो कि जो 40,000 सिपाही इस समय लद्धाक में वास्तेविक नियंत्रा ने रेखा पर है वो पीछे कैसे जाएंग वो भी इस बैठक का हिस्सा होंगे ताकि एक continuity एक बनी रहे लेकिन मिनाक्शी निर्णय आज ही हो जाएगा तनाव आज ही कम हो जाएगा ऐसा जरूरी भी नहीं है बातचीत आगे भी चलीगी क्योंकि चीन का रवया बहुत जादा कड़ा है चीन ने तो अब यहाँ पर तो आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले